बिसमल्य रह्मान रहेम कैसे हैं भई आप लोग रटना नहीं समझना है ठीक है सर्प्राइज देदें आप लोगों को सेकंड येर वाले देख लीजे भई सिंटेक्स बुक बोर्ड सेकंड येर फिजिक्स की बुक अजरारी ठीक है सर केमिस्ट्री कहा गई एंग्लिश कहा ग वह भी हdefense इसन्टेक्स बुक बोर्ड और सेकंड येजिद बिलकुल को टुक के अर्ट्य की फिजिक्स और सेकंड येर की फिजिक्स में कौन सा चैप्टर ये भी बता जीते हैं आपको ये रहा भाई चेप्टर 17 चेप्टर नमबर 17 और इसका नाम है एडवेंट और चेप्टर नमबर 17 निकाल लीजे भई ये क्या है एडवेंट और मॉडरन फिजिक्स आपके भाई बहन जो भी है जो सेकंड ये में हैं इनके पेपर होने वाले हैं अगले महीने उनको बता है जादीजिए भई सर ने हमारे ये एक वीडियो इस पर ये बना ली है आप लोगों के लिए देख लीजिए बड़ा तो एडवेंट का मतलब क्या है इसको उर्दू में कहते हैं जहूर जहूर होना या जाहिर होना या शुरू होना या शुरू होना आप ये कहलें शुरूात किसकी मौडरन फिजिक्स की मौडरन का मतलब क्या है जदीद काप फेंसिल ले लिजे भाई और मुस्कुराते भी रहिए जोरे बा स्वीफ हिल गया तो जदीद ठीक है यनि के एडवेंट ऑफ मौडरन फिजिक्स जदीद फिजिक्स का जहूर जदीद फिजिक्स का इस्टार्ट जदीद फिजिक्सक के अफिजिक्स भी मुढ भूल गया तो जदीद ठीक है ऐनय के अडवंट ऑफ मॉडरन फिजिक्स जदीद फिजिक्स का जहूर जदीद जजिक्स का स्ट गधिद फिजिक्स की आफना का फ्विजिक्स πु पुरानी हे औरनी है है बिल्कुल भाई physics दो हिस्सों में divide है ठीक है आपको बता जे तम classical physics क्लासिकल फिसिक्स और मॉडर्न फिसिक्स मॉडर्न फिसिक्स हिस्ट्री में आगर बताऊं तो बिफोर 1900 क्लासिकल का मतलब होता है old क्लासिकल का क्या मतलब होता है old तो पुरानी physics या classical physics या old physics जो है वो 1900 से पहले किये जितनी भी सब की सब classical physics या old physics में चली गए और modern physics जो है after 1900 तिल नौ अभी तक की 1900 से बाद से अभी तक की 2020 तक की जो physics है वो किसमें आती है modern physics है ठीक है सर पता चल गया modern physics का start कब हो रहा है यह तो 1900 से हो रहा है ठीक है वजा क्या है reason reason रीजन बताने से पहले यह note करें लाजमी आपको note करना पड़ेगा सीखना है तो मिटा दू इसको reason क्या है सर इसका वजा वजा इसकी क्या है वजा की तरफ चलता है पहले आपको बता दूँ कि आज के topic का नाम क्या है relativity शेप्टर का नाम तुम ने बता दिया relativity इसको हम कहेंगे एन ओवर व्यू relativity का एक overview है ठीक है उसकी वजा यह है कि classical physics जो है वो deal करती है classical physics जो है वो किस से मुतालिक big bodies से मुतालिक है जो हमारी daily life में और modern physics जो है modern physics जो है वो किस से मुतालिक है पार्टिकल्स से मुतालिक है अब एक बात तो आपको भी पता होगी यह pen pencil marker mobile इंसान पहार समंदर यह पूरी जो हमारी दुनिया बनी हुई है जो हमें नजर आ रही है solid liquid गैस यह वो सारी big bodies है और यह सारी big bodies बनी किस से है यह पार्टिकल्स से ही मिलके बनी है तो big bodies जितनी भी हैं बड़ी बड़ी चीजे अजसाम जितने भी हैं उनको classical physics में study कर रहे हैं और जब उनी bodies की particles पे physics के laws apply कर रहे हैं physics equations apply कर रहे हैं उन particles पे जिन particles से मिलके यह बड़ी bodies बनी हैं तो result सही नहीं आ रहा जी लोग है रहान बड़ी bodies पे laws apply कर रहे हैं physics के result सही आ रहा हैं उनके particles पे वही laws apply कर रहे हैं result सही नहीं आ रहा हैं यह था वो question mark जिसको समझना बहुत ज्यादा जरूरी था इसके ओपर फिर लोगों ने काम करना शुरू किया वहां जरूरत पड़ी एक नहीं physics की जिस और यह वो word है जिसने इसकी शुरुवात की relativity ठीक है तो आप इसको जरा हम देखते हैं कि relativity क्या है मिटा दूं मिटा दिए जरू relativity वर्ड किससे निकला है relations है इसी से word निकला है relatives relation किसका क्या मतलब है रिष्टा relatives का क्या मतलब है रिष्टेदार और यह तो पता है हमें इसी से word यह relativity निकला है इसका मतलब एक और बनता है जिसको हम कहते हैं तालुक क्या कहते हैं तालुक रिष्टा किस चीज़ से motion से motion किसको कहते हैं हरकत क्या तालुक क्या motion किस से दो बॉडीज का relation between two bodies in motion very important notes में डाल दीजिए relation between two bodies in motion दो बॉडीज जो के हालत यह हरकत में हैं उनका अपस में तालुक जो है वो relativity में हम देखते हैं तो क्या दो बॉडीज जो के हरकत में उनका अपस में तालुक है बिल्कुल तालुक है वे कैसे पहले जरा इसको तो समझ दीजिए आप इसको हम हरकत कहते हैं मिटा दू इसको मिटा दीजिए relativity समझना आएगा दो बॉडीज का अपस में तालुक है किस पॉइंट अफ यू से जब दोनों बॉडीज हरकत में है ठीक है तो बॉडीज का सारी हरकत में है रेस्ट में भी है रेस्ट और मोशन इसको भी जड़ा देख लीजिया सर इतनी तवील बाते कर रहे हैं क्या होगा सीखिए सिखा रहा हूं आप लोगों को जल्दी है तो विडियो बंद करके चले जाएं कोई टेंशन की बात नहीं परिशान ही रहेंगे फ्री क्या हो गया रेस्ट किसको कहते हैं Bodies which do not change their position विद रेस्पेक्ट विद रेस्पेक्ट टू अधर बॉडी तो हम कहते हैं वो बॉडी अच्छा रेस्ट किसको कहते हैं रेस्ट हम उस हालत को कहते हैं जिसमें बॉडी जो हैं डो नोट चेंज अपनी हरकत को बदलते नहीं हैं अपनी सराउंडिंग के मुकाबले में या अपने उड़्द इड़्गिर्द मौजूद चीजुं के मुकाभले में सर ये चीज अगर रस्ट में है ये बॉक एक पड़ी हुई है तो इसका इड़्द इड़्द की मौजूद चीजुं से क्या तालुक है ये मैं बताता हूं पहले तो इस definition को समझ लेंगे, बलके इसको इस समझते हैं, motion को छोड़ देंगे, कोई body rest में क्यों है, जब वो अपनी position चेंज नहीं करती, change their position, जब अपनी वो position चेंज नहीं करती, मिसाल के तोर पर, एक room के अंदर, जो है, वो एक chair रखी हुई है, और इस chair के ऊपर ये, एक book रखी हुई है, मैं आप से पूछता हूँ, ये किस position में आप बोलेंगे, सर, rest position में, अब ये book यहां से उठा के मैं यहां ले आता हूँ, आप को बोलता हूँ, अब जो है, book जा रही है, book लेके मैं जा रहा हूँ, तो मैं आप से पूछता हूँ, अब क्या position है book की, आप कह मैं ने कहा यह rest में और जब यहां से यहां आयी आ रही है continuously मैं लेके जा रहा हूं आब आपसे पूछ तैंठेना था ठोड़ा सा थरा imaginative बनियेTe яв फिसों को समझना है तो किसे पता लगा आपको क्यों कै। scorrounding में जतनी चीजें थी उसके मुकाबले में इस book ने अपनी position change नहीं की थी वो सारी rest वो वो अपनी जगह पर पढ़ी हुई है इसने अपनी जगह change कर ली तो हमने क्या कहा कि इसने हरकत की और अगर दूसरी चीज़ें अपनी जगह पर पढ़ी हुई है और उनके मुकाबले में ये भी अपनी जगा पर पड़ी हुई है तो हम इसको क्या कहेंगे ये बॉडी रेस्ट में है और अगर दूसरी चीजों के मुकाबले में ये वो अपनी जगा चेंज कर रही है तो हम क्या कहेंगे कि ये जो है वो हरकत में है सर यहां तक तो पता है केलीय हो गई बात कि हमें पहले से ही पता है आगे तो बताईे आगे चलते हैं भई तो आपको इन चीजों की वज़ा से पता चला कि यह कोई आपजेक्ट जो है वो rest में कब होता है और हरकत में कब होता है तो इसका मतलब यह हुआ के bodies के rest या motion में होने का तालुक relativity के लागता है और bodies के rest या motion में होने का तालुक उनके surrounding में मौजूद चीजों से है उनको देख के आप क्या करते हैं उनसे आप compare करते हैं मवाजना करते हैं कि जब दूसरी bodies जो है अपनी जगा पर मौजूद हैं तो ये भी अपनी जगा पर ही मौजूद है तो आप क्या कहते हैं रेस्ट में है और अगर दूसरी bodies जो है वो हरकत कर रही है दूसरी bodies rest में है और ये body जो है अपनी जगा तबदील कर देती हैं आप क्या कहते हैं ये motion में अब जरा imagination में देखिए imagination में देखिए कि यहां जो चेर्स वाज़रा बोर्ड बोर्ड यह वो सब कुछ जो पड़े हुआ इस किलासरूम में यह बुक जब यहां से यहां आती है तो यहां पर मौझूद चेर है वो भी यहां से यहां आती है बोर्ड भी यहां से यहां आता है ये दूसरी चेर्स भी यहां से यहां आजाती है जो सरासिफ खड़े हैं वो भी यहां से यहां आजाते हैं तो पता है क्या होगा आपको पता ही नहीं लगेगा कि आया इस बुक ने हरकत की है या नहीं की जी बिलकुल सर क्या बात कर रहे हैं बिलकुल कैसे सर explain करें मैं बता जाता हूं आप एक कार में बैठे हुँ जा रहे हैं स्राउंडिंग में बड़ा अच्छा मंदर चल रहा है कार चल रही है आप देख रहे हैं आप हरकत में जाएट सी बात है कोई पूछे का आप रेस्ट में या मोशन में आप रहे हैं स्राउंडिंग में चीज़ आपके घुजर रहे हैं आप जा रहे हैं ये कार जारी यहां बैठे हुए अचानक दूसरी कार जो है वो आजाती है आपके बराबर में उसमे भी आपके दोस्त बैठे हुए एक आमने सामने आप एक दूसरे को देख रहे हैं हाँ वो भी आपकी तरफ देखता हो हाँ हेलो क्या अले है ठीक ठाक गाड़ी चल रही दोनों की गाड़ी चल रही याद रहे कि अब इस व्क्त इस मुमेंट दोनों की विलॉसिटी कि यहां चीम होनी चाहिए कि दोनों की विलॉस्टी में होनी चैए अक्यित ती idol do आगे निकल जाएगा इसकी विलोस्टी जाद हो यह आगे निकल जाएगा ना किसी की कम हो ना किसी की जाद हो दोनों की क्या हो सेम हो कॉंस्टेंट हो तो यह दोनों एक दूसरे के सामने जब आ जाएंगे इमेजन में देखिए आप कार चल रही है दोनों चल रही है लेकिन यह जब यह दोसरे को देखेंगे तो क्या फील करेंगे ये हम एक लम्हें के लिए सोचिए ऐसा ड़ाएगा जैसे कि यह दोनों रेस्ट पोजिशन में जी बिल्कुल यह दोनों प्रेस पोजिशन में उस लम्हें जब contradiction को देख रहा हुब और जब ये गर्दन गुमा के विंड स्क्रीन के पार देखेंगे या इधर देखेंगे तो फिर इनको लएगा कि हम तो हरकत में हैं क्यों वजा ये है कि सराउंडिंग के मुकाबले में ये जो दूसरी गाड़ी है ये क्या है बिल्कुल सेम विलॉस्टी में इसके साथ ही अधर आएंगी तो इनको क्या महसूस होगा इनको महसूस होगा हम हालते हरकत में हैं समझ मागे यहां तक क्लियर है रिलेटिविटी एन ओवर्वीव पार्ट वन करते हैं सीखना है तो मेरे साथ रही है अगर बहुत जल्दी में है तो बरहा है महर्भानी वीडियो बन कर द झाल अ झालina समझ काईड़ो फिर שब लिए Aleкв खिर आचर पार्ट करते हैं झाले नटहा है अगा करते हैं जल इनको क्या मोरे अचिज़ पार्ट पार्ट रहि lige हैं